ब्यूटिविद ब्रेन है मतलब नो फिल्टर मेकप में भी अगर रहती है तो क्या कमाल की एक्टिंग करती है यार मुझे लगता है कि लोगों को पसंद आएगी एक हट के फिल्म है और इसको जूर देखना चाहिए तो आके देखना चाहिए क्योंकि ड्रेक्स के बार किस तरह से दिखाया किस तरह से यूवा जो है कि आज नशे की लत में गुश आते हैं तो उसको लेकर मतलब एक मैसीज है प्रिय्म को पसंद करते हैं उनके सिनेमा को पसंद करते हैं जहां आपको प्यार नहीं मिलेगा रोमेंस नहीं मिलेगा तो इस एमोशनल मिलेगा और एक रियल फिल्म को कैसे दर्शाय जाता है बंगिंगम में किस तरह की स्टोरी और कहनी होती है वो अगर आप देखना चाहते हैं तो इस फिल्म को जरूर देखे लेकिन उससे पहले ट्रेलर एक पर जरूर देखे ले आपको 90% ये आइडिया हो जाएगा कि फिल्म में आपको समझ आने वाली या नहीं आने वाली बेवो इस बेवो मतलब नो मेक अप नो फिल्टर लुक में भी करीना की एक्टिंग क्या होती है मतलब ब्यूटी विद ब्रेन जिसको हम टाइटल देते हैं अगर किसी को देते हैं तो वो करीना उन में से एक है ब्यूटी विद ब्रेन है मतलब नो फिल्टर मेक अप में भी अगर रहती है तो क्या कमाल की एक्टिंग करती है यार मतलब कोई भी किरदार करवालो रुमेंस हो, कॉमेडी हो सस्पेंस हो, थ्रिल हो और इस तरीके का करदार, सब करदारों में मतलब च्छा जाती है अफकोस तरी बहुत अच्छी थे लगी बहुत अच्छा काम है इसमें करिनाकपूर का काम बहुत बढ़िया है और एक हट के फिलम है और इसको जूर देखना चाहिए तो कितने स्ट्रास देखे जी इसमें मैक्सिम है क्योंकि इस तरह की फिलम बहुत समय बात देखने को मिली है और वाक्य ही बहुत अच्छा अभिनाय सभी का रहा है मुझे फिलम थोड़ी स्लो लगी थी लेकिन सेकेंड हाफ में जब डिस्क्लोज होता है कि मर्डर कौन है तो वो मुझे देखकर अच्छा लगा और काफी सस्पेंस है फिलम में मुझे लगता है कि लोगों को पसंद आएगी लेकिन थोड़ा पेशन्स रखना वड़ेगा अद दी अन तक अन करीना ने कॉप का कि दान भाया है तो मुझे लगता है कि लोगों को पसंद आएगा ओके सो क्या अधी कमेंड करेंगे आप पब्लिक को पब्लिक को पब्लिक को मैं यह कहने जाओंगी कि वन टाइम वाच है एक बार देखने आ सकते हैं और अगर आपको तो कि देखना चाहिए क्योंकि ड्रेक्स के बार किस तरह से यूँआ जो है कि आज नशे की लत्में गुज़ आते हैं तो उसको लेकर मतलब मैसीज है यह साथ में तुमबार भी रिलीज हो रही है तो क्या कहेंगे तुमबार देखें या पर यह माले है वह घख है यहा एक अलग सब्जेक्ट है वह उसका एक Elaconsipto है वो यह एक Elaconsipto है तो Pasad है तुआ क्या है कि थोड़ी मिक्संग कहानी है तो इस में यह ना की डाई स्टार तो बनते हैं